हालो बच्छो मैं सत्यम सर आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने प्यारे फिजिक्स ग्यान मुके स्नाइक चैनल पर तो चलो इस नुमेरिकल सीरीज में आज हम लोग काइनेटिक एनर्जी ऑफ गैस पर नुमेरिकल देखने वाले हैं तो चलिए देखिए क्या दिया है और E का वैल्यू दे रखा है अभी E क्यू दिया है वो पता नहीं है आपको चलिए देखते गिवन डेटा क्या क्या है गिवन डेटा में मुझे तो सर अभी बस के वी का वैल्यू दिख रहा है बोल्ट्समैन कॉंस्टंट इंटू टेन रस टू पावर माइनस 23 जूल पर अभी काइनेटीक एनर्जी चाहिए मुझे काइनेटीक एनर्जी कितना दिया है वो बोल रहा है जितना एनर्जी है इलेक्ट्रॉन को एक्सलेरेट करने में लगता है वन वोल्ट से तो वह होता है 1EV और 1EV का कनवरजन हम लोग डू़ल नेचर आफ मैटर एंड रेडिये देखा है 1.6 into 10 raise to power minus 19 Joule इसलिए वो value दे रखा है वहाँ पर E का तो चलो formula कॉन सा use करेंगे हमें temperature find करना है formula हम लोग use करेंगे kinetic energy is equals to 3 by 2 kb into T okay sir no problem तो हमें find करना है temperature temperature हो जाएगा 2 times of kinetic energy divided by 3 times of kb चलो यार values पूट कर देदे 2 times of kinetic energy मतलब 2 into 1.6 into 10 raise to power minus 19 divided by 3 into kb kb मतलब क्या है Boltzman constant 1.4 into 10 raise to power minus 23 okay no problem देन ये points से ये points cancel then what we can do 2 1s are 2 2 7s of 14 okay देन मैं क्या कर सकता हूँ इसको मैं इसको और simplify कर लेते फिर आपको problem नहीं आएगा ने तो 16 into 10 raise to power minus 19 into 10 raise to power minus 23 का plus 23 हो जाएगा divide में 3 into 7 बचे गाई इसे आप 21 भी कर सकते हो या आप कर सकते हो 7 बचे वापस से 14 और 60 हो गया तो 7 एट जा 56 2.28 देन इसको 3 से और reduce कर जीजिए 0.22 हो गया अभी 3 7s are 22 देन 18 हो गया 3 6s are 18 76 0.76 into 10 raise to power 4 हो गया मेरा answer 10 raise to power 4 मतलब 7 6 double 0 Kelvin यह हुआ मेरा answer temperature का चलो उमीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा चलो मिलेंगे नेक्ट वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार निमरिकल के साथ जो की इंपोर्टन रहेंगे आपके एचसी बोर्ड एक्जाम्स के लिए चलो थैंक यू